Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. I am Gauri Jadon, economics educator. आज हम शुरू करने वाले एक तरीके से फाइनली एक तो Book Overview आपको मिल गया है। आज से मेन हमारा जो सिलेबस है ना, चैप्टर नंबर 1 से हम शुरू करने वाले हैं। हमारी दूसरी बुक का एक मैक्रो इकोनॉमिक्स का काफ़ी पोर्शन हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब मुझे लग रहा है because आपके क्लासेस वगैरह में भी चालू हो चुका है ये वाला चैप्टर, तो मुझे लगता है कि अब सही टाइम आ गया कि ये वाली बुक को भी थोड़ा हाथ लगा लिया जाए और इसके भी चैप्टर्स को शुरू कर दिया जाए। In the meanwhile I try to finish जो मैक्रो इकोनॉमिक्स का भी जो हमारे पास टॉपिक रह गए तो वो भी आपके पास आ जाएंगे। लेकिन we are going to first start with the Indian economy, जहाँ पे हमने पढ़ा है बहुत सारी चीज़ें, थोड़ी हिस्ट्री की भी आएंगी, फिर आने वाले उसमें स्कीम्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें हमें पढ़नी। बहुत अच्छा है, बहुत थ्योरेटिकल है, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल वे में मैं आपको समझाने वाली हूँ, तो बहुत जल्दी आप समझ जाओगे और आपको जल्दी से याद भी हो जाएगा। लेकिन इसको चालू करने से पहले स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है free and quality education. If I talk about CBSE, हम कवर करते हैं क्लासेस किंडरगार्टन से लेके class 12 तक, and we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस 6 से लेके class 12 तक। CBSE के अलावा जो डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को हम फॉलो करते हैं, that is UP board, MP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan board. तो ये सारे बोर्ड्स की भी क्लासेस आपको यहाँ पे मिलने वाली है, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो आपको जल्दी से क्या करना है, आपको जल्दी से करना है लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब हमारे चैनल को students. And one more thing, हम आपको प्रोवाइड करते हैं E-Notes एंड E-books भी, उसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो कभी भी जाके आप देख सकते हैं, राइट। तो स्टूडेंट्स जैसे कि हमने देखा है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स भी हमने अच्छे से कर लिया है, लेकिन 12th standard में एक और बुक है हमारे पास। कौन सी बुक है हमारे पास? Indian economic development. So economy कैसे डेवलप करी हमारी इंडिया की, है ना, आने वाले टाइम में कैसे डेवलप करेगी, अभी कैसे डेवलप करी और पहले कैसे डेवलप करी, तो हमें सब पढ़ना है। पास्ट ही पढ़ना है, प्रेजेंट ही पढ़ना है, फ्यूचर भी पढ़ना है। एक तरीके से फ्यूचर पढ़ नहीं सकते, लेकिन थोड़ा एस्टिमेशन लगा सकते हैं ना, अजम्पशंस तो बना सकते हैं, हाँ ऐसा हो सकता है या ऐसा होगा। सो ये सारी चीजें हमें पढ़नी है कि अब हम पढ़ने वाले हैं। आपने मैक्रो के कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया, क्या बजटिंग होती है, what is money supply, national income क्या होता है। तो जब आप रियल इकोनॉमी यानी जो indian economy के बारे में स्टडी करोगे तो आपको काफी इंटरेस्टिंग लगेगा और काफी आप रिलेट भी कर पाओगे, राइट स्टूडेंट्स। तो इसका ऑलरेडी Book Overview में देख चुकी हूँ कि क्या हमारे पास चैप्टर्स हैं, कैसे हमें डिवाइड करना है एवरीथिंग। आज से एक तरीके से हम लोग चालू करने वाले हैं हमारा चैप्टर नंबर 1। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम थोड़ा डिस्कस करेंगे हमारे पास्ट के बारे में, थोड़ा हिस्ट्री आ जाएगा। हिस्ट्री जो आप पढ़ के आए ना, मॉडर्न हिस्ट्री है ना, जहाँ पे हमने ग्रेट इंडियन स्ट्रगल पढ़ा था फॉर फ्रीडम, उसी से रिगार्डिंग हम पढ़ेंगे। लेकिन हाँ, ये हमारा होगा किसके रिगार्डिंग, ये हमारा पूरा रिलेटेड होगा economics के रिगार्डिंग, कि इकोनॉमी कैसी थी, economics टर्म्स में किस तरीके से फ्रीडम हुआ, क्या हिस्ट्री थी, क्या क्या चेंजेस आए, किस तरीके का डेवलपमेंट तब था, क्या स्टेटस था हमारे इंडिया का इकोनॉमी का, इन सारी चीज़ों को हमें स्टडी करना रहेगा। तो ऑफकोर्स ये थोड़ा बिल्कुल सोशल स्टडीज और हिस्टोरिक वाली चीज़ों में आ जाएगा, लेकिन उसको प्रैक्टिकल तरीके से हम करेंगे और कंपैरिजन करते हुए चलेंगे तो बहुत जल्दी हम सीख जाएंगे, राइट। ओके, तो पहला जो हमारा चैप्टर है that is you can see Indian economy on the eve of independence. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि इंडिपेंडेंस के ईव पे क्या हमें चेंजेस देखने को मिले, एकदम से क्या हुआ, राइट? जब हमें इंडिपेंडेंस मिली ही थी तो इंडिया की क्या स्थिति थी, what was the condition of India when India got freedom, when India got independent, हमें ये देखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को हमें स्टडी करने के लिए थोड़ा ये भी देखना पड़ेगा ना कि पहले क्या स्थिति थी, इंडिपेंडेंस के कुछ साल पहले तक हमारी स्थिति क्या थी, इंडिपेंडेंस वाले दिन क्या स्थिति थी और इंडिपेंडेंस के बाद हमारी क्या सिचुएशन बदली है। ये सारी चीज़ों को हमें डिफरेंट फेजेस में कंपेयर करते हुए पढ़ते चले जाना है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले हमारा जो पूरा रहेगा, of course we are going to, we all know about what happened in India, है ना, हमने अपनी हिस्ट्री में पढ़ा है, सुना है। Every uh, 15th August and 26th of January we go through all the things which happened in India कि फ्रीडम जो है हमें इतनी आसानी से नहीं मिली, कितना सैक्रिफाइस हमें करना पड़ा, कितना हमारा एक्सप्लॉयटेशन हुआ, हमारी जो भारत है वो सोने की चिड़िया कहलाता था, कैसे हमारा एक्सप्लॉयटेशन हुआ, ब्रिटिशर्स कैसे बिजनेस करने आए थे, ट्रेड करने आए थे, लेकिन वो हम ही पे रूल करने लगे, डिवाइड एंड रूल आ गया। So many things which we have studied, है ना, कि कैसे एक तरीके से हमारे इंडिया को एक तरीके से पूरा खोखला कर दिया गया। लेकिन of course we are building strong now. लेकिन जो इंडिया का जो उस टाइम का जो इकोनॉमिक कल्चर था, जो इकोनॉमी थी, कितना सफर करी बिकॉज ऑफ दिस, उसको हमें स्टडी करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखने वाले हैं इसमें students, the very first point we are going to see is low level of economic development under the colonial rule. मतलब जो ब्रिटिशर्स के रूल के टाइम पे, बिकॉज हम लोग बात कर रहे हैं on the eve of independence, यानी जस्ट इंडिपेंडेंस की मैं बात कर रही हूँ, तो उस टाइम पे मेरे पास क्या सिचुएशन थी, ब्रिटिशर्स के अंडर में हमारा क्या डेवलपमेंट था। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि low level of economic development हुआ है, उन्होंने जितना भी डेवलपमेंट किया वो किस हिस्से किया है कि उनको फायदा होना चाहिए। They were not developing India for India sakes. वो क्यों कर रहे थे? वो बेसिकली कर रहे थे कि हमारा फायदा होना चाहिए, right. So they were not developing for the sake of India, they are developing for the sake of their own country, right. So that is why पहला हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं कि कैसा हमारा ये low level of economic development है। सेकंड हमें पढ़ना है कि एग्रीकल्चर सेक्टर, आपको पता है कि हमारी जो Indian Economy है, या अगर मैं इंडिया की बात करती हूँ, काफी हम लोग एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी, अब तो काफी चीज चेंज हो गई, लेकिन उस टाइम पे it was mostly based on agriculture. So ऐसा क्या किया ब्रिटिशर्स ने, कैसी सारी चीजें हुई एग्रीकल्चर सेक्टर से रिगार्डिंग हम पढ़ेंगे। अब देखो ये सारी चीजें आपने अपने क्लास एट्थ में पढ़ी है। क्लास एट्थ का सोशल स्टडीज अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो, है ना, आपने पढ़ा होगा इंडिगो के बारे में, परमानेंट सेटलमेंट, रैयतवारी सिस्टम, ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी ना, एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड थी। तो इसके बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे, जमींदारी सिस्टम क्या होता है, हर एक चीज को हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे इसमें, ठीक है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। फिर हमें पढ़ना है इंडस्ट्रियल सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है हमारे पास, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है, उसमें क्या हमें चेंजेस देखने को मिले थे, क्या चेंजेस हुए थे, ये भी हमें स्टडी करना है। नेक्स्ट हमारे पास आता है foreign trade. Of course we will say that India एक तरीके से फॉरेन ट्रेड तो कर ही रहा था, बिकॉज फॉरेन ही हमारे यहाँ राज कर रहे थे, वो इंडिया से रॉ मटेरियल्स लेते थे, उसको सप्लाई करते थे ब्रिटिश में, फिर ब्रिटिश से हमारे यहाँ पर सामान यहाँ पे लेके आ जाते, फिर हमें ही बेच देते थे। उससे क्या हो गया था, हमारे हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज ने भी काफी सफर किया। सो दैट इज वाई हम ये देख सकते हैं कि फॉरेन ट्रेड ने भी कई बार हमारा हाल बुरा ही किया है।
हमने एक क्वेश्चन भी देखा था when we were solving one of the sample papers of economics, if you remember guys, हमने वहां पे क्या देखा था कि हमारे इंडिया में इतना ज्यादा एक्सपोर्ट हो रहा था लेकिन कुछ भी इंडिया में वापस आ ही नहीं रहा था। बिकॉज क्यों? बेसिकली ये इनका घर हो गया था इंडिया और ये अपने दूसरे घर भेज रहे थे। तो भाई घर से थोड़ी ना कमीशन लिया जाता है, घर से थोड़ी ना कुछ लिया गया जाता है रिटर्न में। सो दैट इज वाई क्या होता है, सब फ्री में ही चल रहा था। तो इतना एक्सपोर्ट करने के बाद भी indian economy को कुछ नहीं मिल रहा था। नेक्स्ट हमने पढ़ना है कि जो डेमोग्राफिक कंडीशंस होती है उसमें क्या चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर उस टाइम पे क्या था, इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या पूरा हालात थी, ये सारी चीजें हमें पढ़नी है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे स्टूडेंट्स। फिर हमें ये भी देखना कि ऐसा नहीं है हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, हम ये मानते हैं। कुछ चीजें तो पॉजिटिव भी हुई हैं, कुछ चीजें पॉजिटिव हुई हैं, तो वो कौन कौन सी हैं उनको हमें पढ़ना है, the positive contributions of British rule and of course positive के साथ क्या आता है हमारे पास, नेगेटिव वाले साइड को भी हम कंपेयर करेंगे। एंड ऑफ कोर्स जो हमारा फिर नॉर्मल रूटीन चलता है Magnet Brains पे, हर एक चीज का एकदम फुल फ्लेश तरीके से तैयारी, ncert solutions, MCQs, most important questions, and then you will have a full chapter revision. So like this we are going to cover the whole this chapter on the eve of independence. क्या हमारा इकोनॉमिक स्टेटस था, how was Indian economy, ये सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं in the upcoming sessions, in the upcoming videos. तो आपको बिल्कुल बने रहना है Magnet Brains पर स्टूडेंट्स, बिकॉज इंडियन याद रखना हर एक चीज 50-50 है। आप सोचो सिर्फ मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ के हम चले जाएंगे, ट्वेल्थ हमारा निकल जाएगा, तो आप बड़े उसमें बोलना चाहूंगी कि बड़ी दुविधा में हैं आप या आप गलत फहमी में हैं, है ना। ऑफकोर्स अगर मैं बोल रहा हूँ मैक्रो हमारे पास 40 का है तो ये भी हमारे पास 40 का ही है, तो हमें दोनों चीजें पढ़नी पड़ेंगी, मैक्रो इकोनॉमिक्स भी अच्छे से पढ़ना पड़ेगा और of course Indian economic development भी हमें अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा। तो हम बिल्कुल भी कोई भी क्लास स्किप नहीं कर सकते, हमारे बोर्ड्स बस आने ही वाले हैं, तो बिल्कुल भी लापरवाही मुझे चाहिए नहीं, हमारी तरफ से नहीं होगी, आपको अपनी तरफ से बिल्कुल नहीं करनी है। फाइन, तो ये पूरा हमारा स्ट्रक्चर रहने वाला है, पूरा हमारा एक तरीके से चैप्टर का ओवरव्यू आपके सामने है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं for reference, because I know सबके स्कूल्स में अलग अलग बुक्स चलती हैं, लेकिन सिलेबस स्टूडेंट सेम है, so do not worry about it. लेकिन जब आपके पास ये पूरा एक चैप्टर ओवरव्यू का स्क्रीनशॉट रहेगा, सो यू विल नो कि मैं कौन सा टॉपिक पहले कवर कर रही हूँ, तो आपके लिए इजी रहेगा कि आपको कौन सा टॉपिक अभी पढ़ना है, कौन सा क्लास में चल रहा है, कौन सा टेस्ट में आ रहा है, तो आपको आसानी होगी उस चीज़ में। फाइन, सो तैयार है हम चालू करने के लिए हमारा ये पूरा नई बुक। बिल्कुल एंथुजियास्टिक हमें रहना है, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक रहना है students. As you all know कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो प्रोवाइड करता है आपको free and quality education. If I talk about CBSE, हम कवर करते हैं क्लासेस किंडरगार्टन से लेके class 12 तक, and we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस 6 से लेके class 12 तक। CBSE के अलावा जो डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को हम लोग फॉलो करते हैं वो है Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. उसके अलावा you also get Vedic maths, crash course and spoken English course to students. तो आपको सारी चीजें यहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी। We also provide e notes and e books, उसकी जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। हमें सिर्फ सोशल मीडिया साइट्स पे, यूट्यूब पर नहीं, डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको फॉलो करना है, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, चाहे वो व्हाट्सएप हो, हर जगह आपको फॉलो करना है स्टूडेंट्स, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो।
एंड वंस अगेन आपको जो जितनी भी अपडेट्स है हमारे एप्लीकेशन हमारे वेबसाइट पे भी मिल जाएगी, तो वो सारी चीज़ें जाके भी आप बिल्कुल वहाँ पे देख सकते हो। ऑन दैट नोट स्टूडेंट्स, आपको बिल्कुल रेगुलर रहना है, कंसिस्टेंट रहना है, तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट्स देखने को मिलने वाले हैं, स्पेशली economics में। तो बिल्कुल आपको बने रहना है Magnet Brains पे। Till then bye bye, see you in the next video and thank you for watching.